नमस्कार दोस्तों, Bihari Kitchen में आपका स्वागत है। ये recipe बहुत ही वायरल हो रही है जो कि कविता किचन जी ने बनाई है। तो आज हम भी बना रहे हैं इसको नाश्ते में सुबह सुबह। तो इसके लिए पालक और देखिए चना दाल, मिर्ची और लहसुन की कुछ कलियाँ और हाफ इंच अदरक का इस्तेमाल हम यहाँ पे कर रहे हैं। इसका पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। इस, इससे थोड़ा पतला होना चाहिए, ये मोटा है। इसमें थोड़ा सा पानी हम डालेंगे और नमक यहाँ पे स्वाद अनुसार। और तवे को गरम करेंगे और अच्छे से ब्रश हम यहाँ पे ऑयल का कर लेंगे। और फिर ये प्यारा सा पेस्ट इस पे हम डाल देंगे। और देखिए बनके तैयार है चीला। और कद्दूकस किया हुआ गाजर, गाजर देखने में भी खूबसूरत और खाने में भी स्वादिष्ट। और यहाँ पे फूल गोभी लेंगे हम घिसा हुआ। आप यहाँ पे पनीर का इस्तेमाल कर सकते हैं, चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं, मनपसंद जितनी भी सब्जियाँ आपको चाहिए वो सब यहाँ डाल सकते हैं। और धनिया पत्ता डालने के बाद खूबसूरती इसकी और बढ़ जाती है। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ये चने दाल का चीला और पालक। पालक बहुत ही हेल्दी और टेस्टी डिश तैयार करता है। तो ऊपर से थोड़ा सा ऑयल हम डालेंगे और पलट देंगे। दोनों साइड से पलट के अच्छे से पकाइए। और उसके बाद देखिए इतना स्वादिष्ट ये नाश्ता है कि कोई भी आपको शिकायत का मौका नहीं देता है। हर आदमी आपका तारीफ़ करेगा। और इजी और Quick Recipe है, दो मिनट में बन के तैयार हो जाएगी। और टेस्टी टेस्टी आप चटनी के साथ इसको सर्व कीजिए, धनिए की चटनी के साथ सर्व कीजिए तो और अच्छा रहेगा।